तोड़ी आप सबी को रहता है कैसे करते हैं मल्टिप्लिकेशन क्या होता है तो फर्स्ट एक्सराइज ऑफ अवर कोर्स भूक इस हमारी कोर्स भूक की एक्सराइज फर्स्ट है लेट्स प्राइवन इसको जो है आपको अपने मैज़ केर कॉपी में करना है तो इसको जब अपने कॉपी में करना है कैसे करना है एक्स्टेंड टेबल ऑफ 12 यूजिंग गीवन नंबर लाइन इस 12 की टेबल को लिखना है यहां पर नंबर लाइन का यूज करके अगर 12 की टेबल अगर हमें याद है तो बहुत अच्छी बात है कि हम लिख सकते हैं 12, 112, 12, 24, 12, 36, 12, 40, 12, 50, 60 यहां पर 48, 48, 48 प्लस 12 करेंगे तो क्या हैगगा 60 कर के देख लेना आप 60 plus 12 करेंगे तो 72 72 2 plus 12 करेंगे तो क्या है का 84 ऐसे आप कौनसी भी टेबल को जो है number line का use करके बना सकते हैं ठीक है now second question है write the table of 4 using the given number line in your notebook इसमें क्या करना 4 की table लिखना है number line का use करके इस number line का use करके ठीक है तो 0 में 4 plus करेंगे 4 की table बनानी हमको तो 0 में अगर 4 plus करेंगे तो क्या हैगा 4 तो यह हो गया 4 इसका circle कर दिया ऐसे 4 में 4 plus करेंगे तो क्या हैगा 8 तो 4 plus 8 हो गया ऐसे 8 में 4 plus करेंगे तो 12 तो 4 3 जा 12 ऐसे 12 में 4 plus करेंगे तो 4 4 जा 16 16 में 4 प्लस करेंगे तो जाएगा 20 तो 4, 5 जा 20 20 में 4 प्लस करेंगे तो 24 4, 6 जा 24 24 में 4 प्लस करेंगे तो 28 4, 7 जा 28 4, 8 जा 32 4, 9 जा 30, 6 4, 10 जा 40 3rd is draw your own number line in your notebook and show the table of 7 अब इसमें 7 की table है हमको number line का use करना है तो किसे 0 में हम क्या प्लस करेंगे तो 7 आएगा तो यह हो गया 7 अब 7 में अगर हम 7 प्लस करेंगे तो क्या आजाएगा 14 14 में 7 प्लस करेंगे तो क्या आएगा 21 21 में 7 प्लस करेंगे तो 28 28 में 7 प्लस करेंगे तो 35 35 में 7 प्लस करेंगे तो 42 42 में 7 प्लस करेंगे तो 49 49 में 7 प्लस करेंगे तो 56 56 में 7 प्लस करेंगे तो 63 63 में 7 प्लस करेंगे तो 70 ऐसे ऐसे number line मनानी आपको now second exercise है अपकी let's try to answer the following questions in your notebook के आपको अपनी fair copy में करना है ये भी फिर्स question है create multiplication table of 13 using the strategy of breaking it into 3 and 10 नहीं तो हमको क्या करना है इसमें कि multiplication table बनानी है किसकी 13 की कैसे 3 और 10 का use करके तो इसमें 3 और 10 की table का use करके किसकी table बनाएंगे 13 की अब 3 की table हमने लिखी 10 तक 10 की table लिखी 10 तक अब 3 और 10 की table को अगर हम plus करेंगे तो हमारी 13 की table बन जाएगी 3 और 10 को plus करोगे तो क्या आएगा 13 6 और 20 को plus करोगे तो आएगा 26 6, 30 और 9 को प्लस करेंगे तो 30, 9, इसको 12 और 40 को प्लस करेंगे तो 52, 15 और 50 को प्लस करेंगे तो 65, 18 और 60 को प्लस करेंगे तो 78, 21 और 70 को प्लस किया तो 91, 24 और 80 को प्लस किया तो 104, 27 and 90 को प्लस किया तो 117 300 को प्लस किया तो 130 तो ऐसे हमारी 13 की टेबल बन गई 13 बन जा 13 होता है 13 बन जा 26 13 जा 39 ऐसा है Now question number second है Let's try two का Choose a number between 15 and 20 एक number choose करना है हमको 15 and 20 के between Create the multiplication table और उसके लिए टेबल बनानी By breaking it into smaller number And combining their tables मतलब कोई भी एक number जैसे मैंने यहा लिया है 16 की टेबल बनानी है मुझे तो मैंने इसको कैसे ब्रेक कर दिया 6 और 10 में 6 की टेबल लिख दी 10 की टेबल लिख दी अब इन दोनों को प्लस करते जाएंगे तो हमारी 16 की टेबल बनती जाएगी चीक है तो 16 की टेबल जैसे कि टेबल लर्न नहीं है ना 16 की तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो क्या जाएगा हमारा 16 इन दोनों को प्लस करोगे तो 40 इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या आएगा 32 16 to the 32 इन दोनों को प्लस करोगे तो 16.3 जा 48 इन दोनों को प्लस करोगे तो 16.4 जा 64 अब 16.5 जा 80 16.6 जा 96 16.7 जा 112 16.8 जा 128 16.9 जा 144 और 16 जा 160 तो यह बन गई 16 की टेबल इन दोनों को एड करना इनको एड करना तो 32 आएगा इन दोनों को एड करोगे तो 48 तो ऐसे 610 की टेबल को प्लस करेंगे तो 16 की टेबल तो यह वाव तो राइट बोद इस लेट्स ट्राइबन लेट्स ट्राइब टेम आएट्ट्स टीए प्लस करेंगे तो यह जाएट्स करेंगे तो की टेबल